दोस्तों, Realme ने Realme X2 स्मार्टफोन इंडिया में लाँच कर दिया है और उसके साथ में ये Realme Buds Air भी इंडिया में लाँच कर दिया है ये जो डिवाइस आप देख रहे हैं मेरे हाथ में ये एक True Bluetooth Wireless Earbuds है जो Apple AirPods First Generation की तरह दिखता ही नहीं बल्कि इसमें कुछ ऐसे फीचर्स भी दिया हुआ है जो आपको AirPods में मिलता है इसका प्राइजिंग बहुत ही बड़िया है 3999 रुपे तो चलिए दोस्तों इसके एंबॉक्सिंग करते हैं देखते हैं कि बॉक्स में हमें क्या का मिलता है और ये जो True Bluetooth Wireless Earbuds है इसका performance कैसा है और इसका मैं Apple AirPods Pro के साथ में कुछ हद तक comparison भी करने वाला हूँ इसलिए इस वीडियो को लाइक भी कीजिए और देखते रहे हैं नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गोगी और ये है Realme Buds Air जो इंडिया में लॉंच हो चुका है इस प्रकार की box packing है जो key specifications है वो box के ओपर दिया हुआ है चलिए directly इसकी unboxing करते हैं यह दिखे जो product मुझे मिला हुआ है यह yellow color variant है वैसे यह जो product है यह तीन color options में available है yellow, black और white यह दिखे यह है yellow variant जो की unique किसम का color है और मुझे लगता है कि काफी लोगों को यह color है खास करके ज़्यादा पसंद आने वाला है इसके अलावा box में आपको यह data cable मिलेगा यह USB to USB type-c data cable है और साथ में यह user manual भी दिया हुआ हुआ है जिसमें आपको इस product के बारे में जानकारी मिल जाएगी तो दोस्तों यह है Realme Buds Air यह है इसका charging case जिसकी build or finishing देख सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया किसम की है जो pricing है 3,999 रुपे उसके हिसाब से तो awesome किसम की कह सकते हैं नीचे USB type-c port दिया हुआ है और यह जो धकन है इस प्रकार से खुलता है अंदर true Bluetooth wireless यह बढ़िया हुआ है और य इसे उप्योग करना बहुत ही आसान है आपको सिर्फ इस प्रकार से खोलना है और यह जो true Bluetooth wireless earbuds है इन्हें भार निकालना है और आपके कानों में दालना है बस इतना ही automatically on हो जाते हैं और जब कभी आप इनका उप्योग नहीं करना चाहते हैं तो इस प्रकार से आप इस case में दाल सकते हैं यह storage के लिए भी काम आता है और इन earbuds को charged भी रखता है यहाँ पर जो indicator दिया हुआ है इससे आपको बहुत कुछ आइडिया मिल जाता है इस charging case के बार में मतलब की charging case में कितना battery बचा हुआ है जैसे आप इसे खोलते हैं तो यह जो LED है light up हो जाती है अगर यहाँ यहाँ पर आपको red LED light दिख रही है मतलब की charging case है उसका बैटरी है काफी कम है आपको charging case है उसे charge करना पड़ेगा चलिए अब यह जो earbuds है इन्हें मैं बहार निकाल देता हूँ और earbuds के बारे में आपको बता देता हूँ जैसे कि मैंने कहा इनका जो look and feel है एकदम apple airpods की तरह ह first generation का हुबहु उसी प्रकार का design लग रहा है और इस प्रकार की dandy के साथ में आता है यहाँ पर charging points है नीचे की तरफ और जो main microphone है वो भी यहाँ पर दिया हुआ है यहाँ पर secondary microphone है या auxiliary microphone कह सकते हैं और यह जो भाग आप देख रहे हैं यह touch control area है और यह खास है यह जो dot आप द अपने कानों में पहन लेते हैं तो यह जो earbuds है यह activate हो जाते हैं मतलब यह कि अगर आपको गाना सुन रहे हैं तो गाना play होना शुरू हो जाएगा अब जो earbuds है इसे मैंने मेरे smartphone के साथ में आइफोन के साथ में pair कर लिया है और यह connected है नहीं आपको एक उधारन बताना चाहता हूँ जैसे ही मैं इन earbuds को मेरे कानों में पहनता हूँ तो यह देखिए automatically जो गाना है play होना शुरू हो गया है और जैसे ही मैं इन्हें मेरे कानों में से निकालता हूँ तो थोड़ी देर के बाद देखिए जो गाना है वो pause हो जाता है तो यह एक unique feature इस true Bluetooth wireless earbuds में दिया हुआ ह और in fact ऐसा ही same feature आपको Apple AirPods में भी मिलता है अब इस Buds Air को अगर मैं Apple AirPods Pro के साथ में compare करूं तो in fact Apple AirPods की जो quality है ज्यादा premium किसम की है लेकिन इसका जो pricing है उसके हिसाब से जो quality है बहुत ही बढ़िया है यह देखिए मैं आपको दोनो earbuds दिखा देता हूँ जो quality है एकदम awesome किसम की ह है यह देखिए तो अगर look and feel देखें तो दोनों की quality काफी बढ़िया है in fact Apple AirPods Pro की जो quality है ज्यादा premium किसम की है लेकिन यह भी कुछ कम नहीं लग रहा है pricing के हिसाब से दोस्तों इस charging के एक और खासित यह है कि यह wireless charging support करता है और यह देखिए यह है Realme का wireless charger यह एक separate accessory है आपको अलग से इसे खरीदना पड़ेगा यह QI charger है 10 watts का output support करता है तो इस wireless charging pad का उप्यों करके आप इस charging case को चार्ज कर पाएंगे आपको सिर्फ इसके उपर इस प्रकार से रखना है और जो power source है उसे connect करना है मैंने already connect कर दिया है देख सकते हैं कि यहाँ पर wireless charging pad जो है उसके उपर प्राइज रेंज में तो यह दिखिए जो यह बट्स है इसे मैंने पहन लिया है बहुत ही comfortable है lightweight है और खास करके यह यह लो कलर है मुझे काफी पसंद आया अभी जो true Bluetooth wireless यह बट्स है इसका उप्यों करके आप मीडिया को control कर सकते हैं और जैसे कि मैं आपको पहली बता दिया इसमें sensors दिया हुआ है जैसे आप इसे आपके कानों में पहनते हैं तो जुगाना है वो play होना शुरू हो जाता है और जैसी ही आप इसे बाहर निकालते हैं आपके कानों से तो जुगाना है वो pause हो जाता है इतना ही नहीं मान दीजे अगर आप सिर्फ एक earbud का उप्यों कर तो यह भी एक इंट्रस्टिंग फीचर दिया हुआ है यह जो यह बर्ट है यह खास पब जी के लिए बनाया हुआ है वैसे तो इसमें Bluetooth 5.0 टेक्नोलोजी का उप्यों किया गया है और यह लो लेटनसी मोड भी सपोर्ट करते हैं मान लीजिए आप PUBG खेल रहे हैं और आपने इ दो सेकंड्स ता खोल करना है उसके बाद में आपको गार इंजिन जब साट होता है तो किस प्रकार की आवाज सुनाई देती है वैसी आवाज आपको सुनाई देगी मतलब कि जो लो लिटनसी मोड है वो ओन हो गया है इसका फाइदा यह है कि यह जो यह बर्ट है यह फुल लाग नहीं मिला तो खास करके अगर आप एक पबजी लवर है पबजी गेम खेलना आपको पसंद आता है तो आप इस प्रकार के यह बर्ट के लिए जा सकते हैं प्राइजिंग भी काफी बढ़िया है लाग भी आपको नहीं मिलने वाला है चाहे आप एंड्रोइड पर इस आउट फाइव इसे मैं 4.6 आउट फाइव की रेटिंग दूँगा मतलब कि इसकी जो कॉलिटी है काफी बढ़िया है दोस्तों एक और चीज ने मुझे काफी इंप्रेस किया है और वो यह है कि मान लीजिए आप ने ये जो यह बढ़ है इसे खरीदा हुआ है और एक यह आप यह बढ़ है और यह गुम जाता है तो आप अपको एक नया रिएल्मी बच्फ़र खरीदने की जरूद नहीं पड़ेगी जो पर्टिकुलर अपसे को गया है उसे आप खरीद सकते हैं या फिर मान लीजिए जो चारजिंग केस है कुछ कारण वह धुम जाता है तो यह जो charging case है इसे भी आप Realme के store से खरीज सकते हैं आपको यह पूरा kit है Realme Buds Air का इसे खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो यह जो support Realme ने दिया हुआ है मुझे यह काफी impressive लगा चलिए अब मैं आपको इस device के performance के बारे में बताता हूँ यह जो individual earbuds है यह full charge पर आपको तकरीबन 3 घंटे का non-stop usage दे सकते हैं और यह charging case है इन earbuds को तकरीबन 3-4 बार full charge कर पाएगा मतलब कि आपको in total तकरीबन 17 घंटे का usage मिल सकता है इस charging case के साथ में उसके बाद में आपको इस charging case को charge करना पड़ेगा तो दूस्तों अगर आप एक true Bluetooth wireless earbuds खरीदने का सोच रहे हैं तो यह एक बहुत ही बड़ी option है यह Apple AirPods की तरह दिखता भी है और features भी आपको Apple AirPods की तरह ही मिलते हैं लेकिन प्राइजिंग है वह Apple AirPods का नहीं है मतलब कि इसका प्राइजिंग है वह 3999 रुपे यह Flipkart और Realme के website पर available है तो दोस्तों यह product आपको कैसे लगा comments के मादिन से आप म देखते रहिए